हेलो प्यारो, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद और हम लोग बात कर रहे हैं कि एनसीईआरटी में आपके लिए कौन से सवाल खास हैं, ऐसा कौन सा सवाल है जिसको आपको हर हाल में लगा लेना है और कोई भी किसी भी कीमत पे उस सवाल को छोड़कर नहीं आएगा। जो भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं उन सभी सवालों को आप बढ़िया तरीके से टिक कर लीजिएगा अपनी एनसीईआरटी की कॉपी में या पर कहीं पर लिख लीजिएगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, जरूरी नहीं है कि आपको एनसीईआरटी कॉपी या किताब आपको खरीदने की जरूरत हो, ना जी ना, आप एनसीईआरटी की किताब डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि किसी के पास एनसीईआरटी की बुक नहीं है। प्ले स्टोर में आप आसानी से सर्च करेंगे एनसीईआरटी बुक इन हिंदी, वहां से आपको एनसीईआरटी की बुक के लिए एप्लीकेशन बहुत सारी मिल जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है ना। तो हम लोग चैप्टर नंबर एक पर, चैप्टर नंबर दो पर कंप्लीट बात कर चुके हैं। यदि आपने पुराने वीडियो के टिक नहीं लगाए हैं चैप्टर नंबर एक और दो के, तो जरूर लगा लीजिएगा। आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर तीन में कौन कौन से सवाल ऐसे हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिएगा, हम लोग पूरे साल इस बात पर चर्चा करते आ रहे हैं कि आपको अपना जो मिशन रखना है, अपना जो टारगेट रखना है, वो रखना है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का। और हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए मैंने आपको एक तरीका बताया था, मैंने आपको एक नियम बताया था। वो ये नियम था कि एनसीईआरटी करना है आपको कंप्लीट, पूरी तरीके से, अच्छी तरीके से। अगर ये कहानी उनके लिए जो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड चाहते हैं, देखिए ध्यान रखिएगा, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए फिर जुआ नहीं होता। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए आप किस्मत के भरोसे नहीं रहेंगे कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पढ़ के आ जाऊं। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए आपको पूरा तैयार करना पड़ेगा, संपूर्ण कंप्लीट पूरा का पूरा एनसीईआरटी और पीवाईक्यू, ये आपको पूरी तरीके से बनना चाहिए हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए। एंड उसका टू हंड्रेड परसेंट आपका रिवीजन हर हाल में होना चाहिए। अगर नहीं है तो जुट जाइए, आप कर सकते हैं, इतना आप अपने ऊपर भरोसा लेके चलिए, ठीक है ना। इतना भरोसा आप लेके चल सकते हैं यदि आप अच्छी तरीके से रेगुलर होके इन आने वाले दो महीनों में तैयारी करते हैं, आप बढ़िया तरीके से पेपर में फोड़ के आएंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो मैं हर बार कहता हूं कि आपके लिए सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो एनसीईआरटी के एग्जाम्पल और उसके एमसीक्यू। भैया मेरे, आप मुझसे अभी पूरी तरीके से गारंटी ले सकते हैं कि एनसीईआरटी के जो एग्जाम्पल है और जो एमसीक्यू है वो आपके पेपर में सीधे सीधे धरे मिलेंगे, आपको गारंटी ले लीजिए। एनसीईआरटी के एग्जाम्पल बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और एनसीईआरटी के एमसीक्यू बहुत हद से ज्यादा महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन रहते हैं, इनको आप किसी भी कीमत पे छोड़ेंगे नहीं। तो चलिए ज्यादा देर नहीं लगाएंगे, ज्यादा आपका समय नहीं लेंगे, हम लोग आ जाएंगे सीधे जो सीधे आपका जो चैप्टर नंबर तीन है, ठीक है ना, चैप्टर नंबर तीन आपको दिख रहा है, इस पर हम लोग आ जाते हैं बढ़िया तरीके से, शानदार वाला, ठीक है ना। आप व्यू यानी कि मैट्रिसेस, ठीक है, आप व्यू मैट्रिसेस मैट्रिक्स, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से आप टिक लगाते जाएंगे। आपके एग्जाम के लिए कौन से सवाल ऐसे हैं जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, उस पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर भैया भूमिका इंट्रोडक्शन करके, ठीक है ना, भूमिका इंट्रोडक्शन। फिर आगे आ जाएंगे और बहुत कुछ है देखिए जानने के लिए, समझने के लिए, सीखने के लिए। एनसीईआरटी बुक बहुत अच्छी बुक होती है, आपके लिए गीता का काम करती है अगर आप बढ़िया तरीके से देखें तो। ये रहा आपके पास आव्यूह। इसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए आगे अगर आप देखते हैं तो आव्यूह की आपको परिभाषा दिख जाएगी, ठीक है, आगे आते जाइए, ठीक है, बढ़िया तरीके से। तो ये आपके पास जो है वो आव्यूह की परिभाषा यहां पर देखने के लिए मिल जाती। तो आव्यूह क्या है भैया? संख्याओं या फलनों का, संख्याओं या फलनों का एक आयताक्रम क्रम विन्यास है, ठीक है, आयताकार क्रम विन्यास है, आयताकार क्रम विन्यास है, ठीक है ना। इन संख्याओं या फलनों को आव्यूह के अवयव अथवा प्रविष्टियां कहते हैं, ठीक है। तो ये आव्यूह की परिभाषा यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाती है, बढ़िया वाली, क्लियर बात है। तो इसमें कोई समस्या नहीं है। आगे बढ़ते हैं भाई, यहां तक कोई समस्या नहीं है। फिर आगे आपके पास टॉपिक होता है क्या पढ़ने के लिए, आव्यूह की कोटि, है ना, ऑर्डर ऑफ आ मैट्रिक्स। तो यदि मेरे पास, अगर आप इस तरीके से देखें, अगर मेरे पास एम पंक्तियां हो जाएं, यानी लेटी हुई लाइन एम हो जाए और खड़ी हुई लाइन एन हो जाए, तो फिर मैं जो आव्यूह की कोटि बोलूंगा, आव्यूह की कोटि क्या कह दूंगा, एम क्रॉस एन करके मैं आव्यूह की कोटि यहां पर कह देता हूं, ठीक है ना, एम क्रॉस एन करके मैं आव्यूह की कोटि यहां पर कह देता हूं। चलिए आगे देखते हैं फटाफट से, अब क्वेश्चनों पर हम लोग टिक लगाने वाले, ठीक है ना। क्वेश्चनों पर देखिए आपके लिए एनसीईआरटी बहुत बढ़िया किताब रहती है, अगर आप लोग एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं तो बहुत ही अच्छी किताब रहती है, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं हम लोग फटाफट से, और यहां पर आपको कुछ नहीं, देखिए उदाहरण नंबर एक है, उदाहरण नंबर एक में टिक नहीं लगाना आपको, बिल्कुल भी नहीं। उदाहरण नंबर दो आपको लगाना है, ठीक है ना। उदाहरण नंबर दो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उदाहरण नंबर दो आपको करना है, ये मैं आपके लिए टिक लगवा रहा हूं उदाहरण नंबर दो में, ठीक है। फिर आगे बढ़ जाएंगे, यहां पर और कुछ नहीं आपके लिए करना है। उदाहरण नंबर तीन अगर आपको देखना है, जैसे मैंने आपसे कहा कि उदाहरण आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो उदाहरण अगर आपको देखना है तो एक बार उदाहरण आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो आव्यूह के जो प्रकार है ना, ये बढ़िया पढ़ने वाली चीज है। टाइप ऑफ मैट्रिसेस अगर मैं बात करता हूं, टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस, ये आपकी बहुत ही बढ़िया पढ़ने वाली चीज है। स्तंभ आव्यूह क्या कहलाता है, ठीक है ना, जिसके पास सिर्फ एक खड़े के रूप में इस तरीके से एक स्तंभ होता है, उसे हम लोग स्तंभ आव्यूह कह देते हैं, ठीक है। इसके अलावा फिर पंक्ति आव्यूह, अगर हम लोग एक रो है, हमारे पास एक पंक्ति है, जैसे यहां पर एक स्तंभ था, उसी प्रकार अगर एक पंक्ति है, सिर्फ एक पंक्ति, तो उसे हम लोग बोल देते हैं पंक्ति आव्यूह, ठीक है ना। वर्ग आव्यूह, वर्ग आव्यूह क्या कहता है भाई, जिसकी पंक्ति और स्तंभ बराबर है, जिसमें पंक्ति और स्तंभ बराबर है वो हमारा हो जाता है वर्ग आव्यूह, सिंपल तरीके से, ठीक है। आगे अगर हम बात करते हैं तो आगे देखिए बढ़िया वाला, इसके बाद ये होता है हमारे पास विकर्ण आव्यूह, ठीक है ना। तो विकर्ण आव्यूह यानी डायगोनल मैट्रिक्स। अब डायगोनल मैट्रिक्स विकर्ण आव्यूह का मतलब ये होता है कि सिर्फ विकर्ण में, ध्यान रखिएगा, विकर्ण यहां पर सिर्फ आव्यूह के लिए विकर्ण कुछ इस तरीके से रहता है, ठीक है ना। हाँ, तो विकर्ण में सिर्फ आपके अवयव भरे हैं और बाकी सब जगह क्या है, बाकी सब जगह अगर जीरो है तो उसे हम लोग कह देते हैं विकर्ण आव्यूह, ठीक है ना। यहां पर क्या है, सिर्फ विकर्ण में, और यहां पर सिर्फ एक ही इस दिशा, इस दिशा में आपको विकर्ण देखने के लिए मिलता है। अगर इस तरीके से विकर्ण है तो ये आपका डायगोनल मैट्रिक्स है, अगर इसके विपरीत हो रहा है तो फिर उसको हम लोग बोलते हैं एंटी डायगोनल करके, ठीक है ना। लेकिन वो नहीं पढ़ना आपको, आपको विकर्ण आव्यूह पढ़ना है, तो विकर्ण आव्यूह आपके इस तरीके से रहता है। विकर्ण आव्यूह में क्या रहेगा, विकर्ण में, ठीक है ना, जो विकर्ण है उसमें सिर्फ अवयव रहेंगे, बाकी सब जगह जीरो रहेगा। इसके अलावा आप पढ़ते हैं अदिश आव्यूह, स्केलर मैट्रिक्स, ठीक है। तो स्केलर मैट्रिक्स अगर हम देखें तो क्या होगा, जो विकर्ण होंगे वहां पर सिर्फ एक ही संख्या भरी रहेगी, जो विकर्ण होंगे वहां पर सिर्फ एक ही संख्या आप देख रहे हैं वो भरी रहेगी, सिर्फ एक संख्या, ठीक है, सिर्फ एक संख्या, उसको हम लोग कह देंगे अदिश आव्यूह। इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आपका आता है तत्समक आव्यूह, है ना, ये आपके हर सवाल में इस्तेमाल होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, इसको आप तत्समक आव्यूह बोले या इकाई आव्यूह बोले, ये आपका हर जगह इस्तेमाल होता है, कई क्वेश्चन में इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। तो तत्समक आव्यूह में क्या होता है कि जो विकर्ण होते हैं, विकर्ण जो होते हैं उनकी जो वैल्यू होती है वो कितनी हो, जा, हो जाती है तत्समक आव्यूह के लिए, विकर्ण की जो वैल्यू रहेगी यहाँ पर विकर्ण में जो अवयव रहेंगे वो वन रहेंगे, ठीक है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं तत्समक आव्यूह या इकाई आव्यूह करके, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को देखने के लिए यहाँ पर मिल जाता है बढ़िया तरीके से ये शून्य आव्यूह, जीरो मैट्रिक्स। अब शून्य आव्यूह की कहानी बहुत आसान है, ठीक है। यदि सारे अवयव, यदि सारे अवयव आप देख रहे हैं कि जीरो है, अगर सभी अवयव जीरो जीरो है तो उसको हम लोग बोल देते हैं कि क्या हो जाता है, शून्य आव्यूह हो जाता है। फिर आगे अगर अब मैं बात करता हूं तो आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है बढ़िया तरीके से आव्यूह की समानता, इक्वालिटी ऑफ अ मैट्रिसेस। अब आव्यूह कब समान होते हैं, जब उनके संगत अवयव बराबर हो जाते हैं, जब उनके संगत अवयव बराबर हो जाते हैं तो आव्यूह समान होते हैं, ठीक है ना, बस इतना ध्यान रखना है, जब उनके संगत अवयव बराबर हो जाते हैं। अब इसमें अगर मैं बात करता हूं तो इसमें आपको लगा लेना है उदाहरण नंबर चार पे टिक, ठीक है। इसमें आप लोग कर लीजिए बढ़िया तरीके से टिक लगाएंगे, उदाहरण नंबर चार पे आप टिक लगाएंगे बढ़िया वाला। देखिए मैंने आपको शुरुआत में कौन से उदाहरण पर टिक लगाया था, उदाहरण नंबर दो पे, फिर मैंने आपको टिक लगवाया उदाहरण नंबर चार पे, ठीक है। मैंने आपसे कहा था उदाहरण नंबर तीन आपको देखने के लिए, तो उदाहरण नंबर चार आप बढ़िया तरीके से इंपोर्टेंट टिक लगाएंगे यहाँ पर। उदाहरण नंबर चार में आप लोगों ने टिक लगा लिया होगा बढ़िया वाला। नाउ उदाहरण नंबर पांच में आपको टिक लगाना है अच्छा वाला, ठीक है। तो उदाहरण नंबर पांच में आप टिक लगा लेंगे। आगे बढ़ेंगे, अब आ जाती है हमारे पास एक्सरसाइज तीन दशमलव एक करके, ठीक है ना। तो एक्सरसाइज तीन दशमलव एक में आपके पास बहुत कुछ नहीं है करने के लिए, मैं सिंपली जो बता रहा हूं उनको आपको कर लेना। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, क्वेश्चन नंबर एक दो तीन कुछ नहीं, यहाँ पर कुछ नहीं करिए आप, कुछ नहीं कीजिए। आपको जो टिक लगाना है वो मैं आपको बता दूं, ये आपको लगाना है छठवें का तीसरा देखना है आपको। कौन सा सवाल देखना है आपको, आपको देखना है छठवें का तीसरा सवाल, ठीक है भाई मेरे, आपको छठवें का तीसरा करना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। क्वेश्चन नंबर छठवें का तीसरा, इस सवाल को आपको हर हाल में देख लेना, ठीक है। बाकी ये सवाल सिंपल है। देखिए अगर दो अवयव बराबर है तो इसका मतलब उनके जो संगत अवयव होंगे वो बराबर होंगे, संगत अवयव होंगे वो बराबर होंगे। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर x का मान, ठीक है, यहाँ पर x का मान कितना होगा, तो आप कहेंगे यहाँ पर x का मान जो है वो एक है, ठीक है। यहाँ पर y का मान अगर आप देख रहे हैं तो y का मान कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा।
नहीं y का मान जो हो जाएगा वो y का मान तो हो जाएगा मेरे पास चार, y का मान कितना हो जाएगा, y का मान चार हो जाएगा, ठीक है। Z का मान मेरे पास आ जाएगा तीन करके, ठीक है, z का मान मेरे पास आ जाएगा तीन करके। क्लियर बात है। तो इस तरीके से आप देखते हैं कि अगर दो अवयव बराबर है तो उनके संगत अवयव बराबर हो जाते हैं। तो यहां पर आपने देखा x का मान एक हो गया, y का मान चार हो गया, z का मान तीन हो गया। तो इसमें मैं कह रहा हूं आपसे छठवें का तीसरा, जो छठवें का तीसरा सवाल है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस सवाल को आपको जरूर देखना है, ठीक है ना। इसके बाद आगे हम बात करें तो इन सभी सवालों को आप लोगों को लगा लेना, ठीक है। वैसे सातवां अगर मैं बात करूं तो सातवां करना हो कर लेना, वैसे मैं टिक लगवा देता हूँ, ठीक है। सातवां अगर बात करें तो सातवें में टिक लगा लीजिए। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर आठ आपके लिए बढ़िया है, क्वेश्चन नंबर नौ आपके लिए बढ़िया है, इस पर टिक लगाना। और क्वेश्चन नंबर दस, देखिए एमसीक्यू सवाल तो आपको सभी लगाने हैं, ठीक है ना। एमसीक्यू सवाल तो आपको हर एक सवाल लगाना है, एमसीक्यू सवाल आपको छोड़ना नहीं किसी भी कीमत पे। क्वेश्चन नंबर दस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बढ़िया सवाल है, ये आपका अच्छा सवाल है। थ्री क्रॉस थ्री कोटि कैसे अवयवों की कुल संख्या कितनी होगी जिनकी प्रत्येक प्रविष्टि जीरो या एक है, तो ये आपका आंसर हो जाता है दो की पावर नौ। यहाँ पर आपको जीरो या एक कह रहा है तो दो, और ये हो गया थ्री क्रॉस थ्री करके यानी नौ, तो दो की पावर नौ करके आंसर जो आपका आएगा यहाँ पर पांच सौ बारह आंसर आता है, ठीक है ना। अगर मैं बात करता हूं तो पांच सौ बारह यहाँ पर आपको आंसर देखने के लिए मिलता। तो इस तरीके से आप टिक लगा रहे हैं, बढ़िया तरीके से टिक लगाते आएंगे। आगे बात करेंगे, अगर मैं बात करता हूं तो आगे आ जाइए। अब यहाँ पर आप आ, आ जाता है अवयव पर संक्रियाएं। तो अवयव पर संक्रियाएं कौन कौन सी होती है, योग की संक्रिया, अंतर की संक्रिया, गुणे की संक्रिया, ठीक है ना। हाँ, योग अंतर एंड गुणे की आप लोग जो है वो संक्रिया लगाते हैं। तो अवयवों का योग, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत कुछ देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन यहाँ कुछ नहीं, ठीक है। आपको कौन सा लगाना है, बहुत आसान चीज है, ठीक है। उदाहरण नंबर छह है ना, तो इन सब में कुछ नहीं आपको लगाना है, ठीक है, इन सब में आपको कुछ नहीं लगाना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। फिर आप ये देखिए कि अवयवों का अंतर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है, अवयवों का अंतर, डिफरेंस ऑफ अ मैट्रिक्स, ये देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। तो आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आप कोई टिक नहीं लगाइए। फिर गुणधर्म वगैरह ये सब चीजें हैं। अब आपको टिक कहाँ लगाना है, आगे बढ़ते चलेंगे यहाँ पर, यहाँ पर उदाहरण नंबर आठ भी नहीं, कोई ज्यादा खास जरूरत नहीं उदाहरण नंबर आठ के लिए। हाँ भाई, इस पे आ जाएंगे, ठीक है ना, उदाहरण नंबर नौ पे आ जाएंगे फटाफट से। तो आपको टिक लगाना है ये उदाहरण नंबर नौ पे, ठीक है, आपको टिक लगाना है बढ़िया वाला, उदाहरण नंबर नौ पे आपको टिक लगाना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ जाएंगे और अब यहाँ पर आपको लगाना है उदाहरण नंबर दस के लिए टिक, ठीक है। तो भाई साहब मेरे उदाहरण नंबर दस पे आप बढ़िया वाला टिक लगा लेंगे, उदाहरण नंबर दस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ चलेंगे हम उदाहरण नंबर दस के बाद, ठीक है। उदाहरण नंबर दस के बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पर उदाहरण नंबर ग्यारह नहीं, अब आ जाएंगे हम लोग बढ़िया तरीके से एक्सरसाइज पर, ठीक है ना। अभी आपका अभी होगा गुणन आ गया, ये क्या आ गया देखें गौर करें, ये आ गया आपका, अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर आपके पास देखने के लिए आ गया अवयव का गुणन, यानी कि मल्टीप्लीकेशन ऑफ अ मैट्रिक्स, ठीक है। तो ये आ गया प्रॉपर्टी।
अब अवयवों के गुणन में यहाँ पर कुछ नहीं, जो भी मैं टिक लगवा रहा हूं आप बढ़िया तरीके से उनको लगाएंगे, ठीक है। और सीधे आप आ जाएंगे उदाहरण नंबर 18 में। फटाफट से आप उदाहरण नंबर 18 निकाल लेंगे। उदाहरण नंबर 18 में आपको टिक लगाना है। हम लोगों ने उदाहरण नंबर 9 देखा था, उदाहरण नंबर 10 देखा था, उदाहरण नंबर 9 और 10 पे टिक लगाए थे। इसके बाद सीधे आपको आना है उदाहरण नंबर 18 पे, जो कि आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिएगा। उदाहरण नंबर 18 आपके लिए बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है। इस सवाल को आपको हर हाल में करना है, ठीक है ना। इस सवाल को आपको हर हाल में भाई मेरे करना ही करना है, ठीक है। और अब आगे बढ़ जाएंगे हम लोग उदाहरण नंबर 18 के बाद। अब आ जाइए सीधे उदाहरण नंबर 19, नहीं देखना आपको कुछ भी। अब आ जाते हैं प्रश्नावली 3.2 पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ गए हम लोग प्रश्नावली 3.2 पर बात करने वाले। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं देखना है, प्रश्नावली 3.2 में कुछ भी नहीं। यहाँ पर अब यहाँ पर आप लोग टिक लगा लेंगे बढ़िया वाला। क्वेश्चन नंबर 2 के अंतर्गत आप टिक लगा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 के लिए। 2 के अंतर्गत आपने टिक लगाया है क्वेश्चन नंबर 4 पर, बढ़िया वाला। आगे बढ़ चलेंगे हम लोग, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 2 में हम लोगों ने टिक लगा लिया क्वेश्चन नंबर 4 पर, ठीक है ना। आगे बढ़ चलिए, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं। यहाँ पर आप सीधे आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 6 पे आ जाएंगे, बढ़िया वाला, ठीक है। आपके लिए बहुत ही अच्छा सवाल है क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है। तो सीधे आ जाएंगे हम लोग और क्वेश्चन नंबर 6 आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसमें आप टिक लगाएंगे बढ़िया सा, क्वेश्चन नंबर 6 पे टिक लगा लेंगे। एंड क्वेश्चन नंबर 6 के बाद आप लोग टिक लगाना चाहें तो क्वेश्चन नंबर 7 देख सकते हैं। 7 आपका क्वेश्चन नंबर जो है वो अच्छा सवाल है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर 7 के आप दोनों ही सवाल देख लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो दोनों ही सवाल हम लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7 के आप दोनों सवाल देख सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 8, 9, इस पे आप टिक लगाएंगे बढ़िया वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 आपके लिए बहुत बढ़िया है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ तो क्वेश्चन नंबर 9 आपके लिए, क्वेश्चन नंबर 9 आपके लिए बहुत ही बढ़िया सवाल है, तो क्वेश्चन नंबर 9 पे आप टिक लगा लेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 आपको देखना है, क्वेश्चन नंबर 9 आपको देखना है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, यहाँ पर एक चीज गौर कर सकते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 में यहाँ x प्लस वाई दिया, यहाँ पर एक्स वाई, तो यहाँ पर बीच में माइनस का चिन्ह है, ठीक है ना। बेसिकली यहाँ पर क्या, किस चीज का चिन्ह है, यहाँ पर आप माइनस के चिन्ह को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने छठवां लगा लिया, सातवां हो गया, आठवां, नौवां हो गया, ठीक है ना। दसवां देखना चाहें तो दसवां देख सकते हैं, दस, ग्यारह, बारह, ये सब लगा लें आप, ये अच्छे सवाल है, ठीक है ना, ये आप सभी कर लें। तो अगर मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर 10 पर, ये आपको कर लेना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपको करना है भाई क्वेश्चन नंबर 11 आपको लगाना है, बढ़िया वाला। फिर हम लोगों को क्वेश्चन नंबर 12 लगा लेना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 आपको करना है, बढ़िया वाला, ये क्वेश्चन नंबर 12। और क्वेश्चन नंबर 13 भाई साहब सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, इसको आपको हर हाल में कंप्लीट करना ही करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13 को आपको हर हाल में कंप्लीट करना। इसके बाद हम लोग आगे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के बाद, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 13 के बाद आ जाइए 14, और मैं कुछ नहीं करना आपको, क्वेश्चन नंबर 15, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 15 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, क्वेश्चन नंबर 15 आपको करना है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो क्वेश्चन नंबर 16 ये आपको करना है, बढ़िया वाला। क्वेश्चन नंबर 17 आपको करना है अच्छी तरीके से, ठीक है।
यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह आपको लगा लेना है, ठीक है ना। और क्वेश्चन नंबर अठारह भाई साहब, क्वेश्चन नंबर अगर मैं बात करता हूं अठारह की तो बहुत ही ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर अठारह most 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 important question है। इस सवाल को आप हर हाल में लगा के आइएगा। मैंने आपको बताया कि तीन दशमलव दो के अंदर क्वेश्चन नंबर तेरह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और तीन दशमलव दो में आपका ये क्वेश्चन नंबर अठारह बहुत ही ज्यादा खास सवाल है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो इस सवाल को आपको हर हाल में लगाना ही लगाना है, क्वेश्चन नंबर अठारह को, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहां पर आपके पास बहुविकल्पी सवाल देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। यहां से यहां से आपका ये दो सवाल और आते हैं जो कि बहुविकल्पी सवाल रहने वाले, ठीक है, जो कि इक्कीस और बाईस करके, ठीक है। तो ये इक्कीस और बाईस आपको देख लेने। मैंने आपसे कहा कि एमसीक्यू जो सवाल है वो आपको छोड़ने नहीं किसी भी कीमत पे। एमसीक्यू जो सवाल है वो आपको किसी भी कीमत पर छोड़ने नहीं है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस और क्वेश्चन नंबर बाईस तीन दशमलव दो के अंतर्गत। अब आगे आ जाते हैं, अगला जो आपका कॉन्सेप्ट आपको देखने के लिए मिलता है वो आपको मिल जाता है आव्यूह का परिवर्त, यानी कि ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स, ठीक है, यानी जिसे हम लोग डैश बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास परिभाषा होती है, फिर आव्यूह के परिवर्त के गुणधर्म हो जाते हैं, ठीक है, जहां पर ये आप प्रॉपर्टी आप लोग देखते हैं कि ए पर डैश है और फिर से डैश है तो उसी आव्यूह के बराबर हो जाता है। इसके अलावा अगर के ए डैश है तो हम लोग क्या करते हैं, के को बाहर निकाल सकते हैं, ए डैश कर सकते हैं। अगर ए प्लस बी का होल डैश है तो हम लोग दोनों में डैश बांट सकते हैं, A dash plus B dash कर सकते हैं। अच्छा, ये चौथी प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि ए बी का होल डैश बराबर हो जाता है B dash into A dash, B dash into A dash. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको आप लोग को बहुत बढ़िया तरीके से देखना। यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, उदाहरण नंबर बीस वगैरह यहाँ कुछ नहीं करना, ठीक है ना। जिनमें मैं टिक लगवा रहा हूं आपको वही करना है। इसके बाद आपके पास टॉपिक आ जाता है सममित तथा विषम सममित आव्यूह, ठीक है ना, symmetric and skew symmetric matrix, ठीक है। और इसकी परिभाषा आपसे पूछी गई है, ध्यान रखिएगा, इसकी जो परिभाषा है वो पूछी गई। तो परिभाषा बहुत ही आसान होती है, तो परिभाषा में ऐसा कोई डरने की बात नहीं है आपके पास, ठीक है, कि सममित आव्यूह क्या होगा भाई, सममित आव्यूह हो जाता है अगर ए डैश बराबर ए है तो उसको हम लोग सममित आव्यूह बोल रहे हैं, अगर ए डैश बराबर ए है तो उसे हम सममित आव्यूह बोल रहे हैं। और विषम सममित आव्यूह की अगर मैं बात कर लेता हूं तो अगर हमारे पास ए डैश जो है वो माइनस ए के बराबर हो रहा है, अगर ए डैश माइनस ए के बराबर हो रहा है तो हम लोग कह देंगे वो भाई विषम सममित आव्यूह हो जाता है ना। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है भाई, ये प्रमेय आप जरूर देख लीजिएगा, अगर मैं बात करता हूं ना, ये प्रमेय, प्रमेय नंबर एक, ये आप बढ़िया तरीके से देख लीजिएगा, ठीक है। और इसी आधार पर फिर हमारे पास आ जाता है ये प्रमेय नंबर टू करके, जहां पर आपसे कह रहा है, जहां पर आपसे कह रहा है कि किसी वर्ग आव्यूह को एक सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, और जिसके लिए ये फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, जिसके लिए ये फॉर्मूला होता है, है ना। अगर कोई आव्यूह ए है, कोई आव्यूह ए है तो उसको सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में इस तरीके से व्यक्त हम लोग करते हैं, तो ये फॉर्मूला होता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ जाएंगे। अब इसमें एक जो उदाहरण है आपका, उदाहरण नंबर बाईस, भाई साहब सीधे आ जाएंगे हम लोग फटाफट से उदाहरण नंबर बाईस पे, ठीक है। उदाहरण नंबर बाईस आपको टिक लगाना है, इंपॉर्टेंट वाला, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास सवाल है, इस सवाल पे आपको हर हाल में ध्यान देना है। उदाहरण नंबर 22 क्या है, सममित आव्यूह तथा विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में आपको व्यक्त करने के लिए कह रहा है। तो बहुत ही बढ़िया सवाल है, ये सवाल आपको हर हाल में करना है, ठीक है। आगे आ जाएंगे हम लोग सीधे सीधे, यहां पर आपको कुछ नहीं करना। अब आ जाते हैं भाई प्रश्नावली 3.3, ठीक है। तो आपका सिलेबस बहुत ही ज्यादा कम हुआ है, है ना, बहुत ही ज्यादा कम हुआ है, तो यही मौका है आपको 100 आउट ऑफ 100 हर हाल में फोड़ लेना है, ठीक है। बहुत बढ़िया तरीके से मेहनत कीजिए, यहाँ पर कुछ नहीं आपको करना है ना। अगर मैं बात करूं टिक की, यहाँ पर कुछ नहीं है ना। एक बार छठवें, छठवें सवाल देखना तो देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 7 में अगर मैं बात करूं तो 7 में वही है, सममित आव्यूह विषम सममित आव्यूह है ना, तो यहाँ पर कुछ नहीं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो देखिए 10 में आप देख रहे हैं जो आपसे कह रहा है कि भाई सममित आव्यूह तथा विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त करने के लिए आपसे कह रहा है, ठीक है ना। तो 10वें का दूसरा अगर आपको देखना है तो दूसरा देख लीजिएगा। मैं आपको अगर कहूं इंपॉर्टेंट लगवाने के लिए तो क्वेश्चन नंबर 10वें का जो तीसरा है ये आप लगा लीजिएगा, 10वें का तीसरा सवाल वही है, सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त करने के लिए है, जहां पर आपने उदाहरण नंबर 22 देखा था, सेम टू सेम आपका ये 10वें का तीसरा सवाल। इसके बाद ये आपके पास आ जाते हैं दो एमसीक्यू जो आपको करने करने। क्वेश्चन नंबर 11 very very important, question number 12 यहाँ पर वेरी वेरी इंपोर्टेंट, ठीक है। तो ये आपको हर हाल में करने हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर 11 हो गया। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो ये हमारे पास और जो एमसीक्यू है वो क्वेश्चन नंबर 12 देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है ना। तो 3.3 में मैंने सिर्फ 3 सवाल आपको लगवाए हैं। प्रश्नावली 3.3 की अगर मैं बात कर रहा हूं तो जिसमें आपको देखने के लिए मिलता है भाई कौन सा, 10वें का तीसरा मैंने इंपोर्टेंट लगवाया, क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 मैंने इंपोर्टेंट लगवाया, ठीक है ना। फिर आ जाता है भाई व्युत्क्रमणीय आव्यूह। अब आप में से काफी लोग कहेंगे सर ये तो आ, हमारे सिलेबस में है ही नहीं। ना जी ना, आपके सिलेबस में व्युत्क्रमणीय आव्यूह है, ठीक है ना, लेकिन क्या नहीं है, व्युत्क्रमणीय आव्यूह ज्ञात करने का एक टाइप नहीं, और उसे हम लोग कहते हैं प्रारंभिक रूपांतरण वाला, ठीक है ना। इसको हटा दिया गया है। क्या हटाया गया है? आपके चैप्टर नंबर 3 से जो हटाया गया है वो है प्रारंभिक रूपांतरण द्वारा आव्यूह का इनवर्स ज्ञात करना, व्युत्क्रमणीय आव्यूह ज्ञात करना, है ना, व्युत्क्रम ज्ञात करना, ये हटाया गया। लेकिन ये आपके पे है, ठीक है, तो ये आपको पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। इन्वर्टिबल जो आपका मैट्रिक्स है ये आपके जो सिलेबस है उसमें है, और इसका एक थ्योरम बनता है भाई साहब, समझ लीजिए ये वाला थ्योरम आपका मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट थ्योरम है, इसको आपको बढ़िया तरीके से देखना, ठीक है ना। इसमें आपको क्या करना है भाई, प्रमेय 3 आपको देखना है, प्रमेय 3 ये भी आपका इंपोर्टेंट है, और प्रमेय 4 भाई साहब सबसे ज्यादा, मतलब आप ये समझ लीजिए अगर ये कोई भी प्रमेय 4 को छोड़ के जा रहा, कोई भी प्रमेय 4 को छोड़ के जा रहा तो पाप करेगा, ठीक है। प्रमेय 4 किसी भी हालत में जहां पर आपसे कह रहा है कि ए बी का इनवर्स बराबर बी इनवर्स ए इनवर्स, इसका प्रूफ हर हाल में अच्छी तरीके से देखना है, और मैंने करवाया है, पीवाईक्यू में भी करवाया है, सब जगह करवाया है। तो प्रमेय जो 4 आप देख रहे हैं ना, ये प्रमेय, इसको आपको हर हाल में तैयार करना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, और यहां पर देखने के लिए ये आपके पास एक क्वेश्चन है, अगर मैं बात करता हूँ, ये क्वेश्चन आपके पास देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। आव्यूह ए और बी एक दूसरे के व्युत्क्रम होंगे, कब होंगे इस पे आप लोग बता सकते हैं। बहुत ही सिंपल चीज है, आव्यूह ए और बी एक दूसरे के व्युत्क्रम कब होंगे, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो मेरे यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर चौथा जो है वो ऑप्शन नंबर चौथा वो सही हो रहा है, ठीक है। अगर दो आव्यूह का गुणा करने पर इकाई आव्यूह मिल जाए, ए बी का गुणा कर दूं या बी ए का गुणा कर दूं और आई के बराबर हो जाए, तो वो आपस में एक दूसरे के व्युत्क्रम हो जाएंगे, ठीक है ना। तो बहुत ही आसान चीज है। आगे बढ़ते हैं भाई, विविध उदाहरण पे आ जाए तो विविध उदाहरण में ज्यादा कुछ करने के लिए नहीं आपके पास है। उदाहरण नंबर आपके पास तेईस है, ये आपको लगाना उदाहरण नंबर तेईस इंपोर्टेंट है, ठीक है। ये इंपोर्टेंट लगवा रहा हूं ये, और ये आपको करना है हर हाल में, और विभेद के बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होते हैं सवाल, ठीक है। अच्छा, ये उदाहरण नंबर चौबीस तो पिछले ही बार आपको पूछ लिया गया, उदाहरण नंबर चौबीस तो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है ये आपके लिए इस साल भी। उदाहरण नंबर चौबीस आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। तो इसको आपको हर हाल में करवाना करना है, और मैंने जो पीवाईक्यू करवाया उसमें मैंने ये सवाल करवाया था, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं। अब आ जाएंगे भाई उदाहरण जो है आपका अध्याय तीन पर विविध प्रश्नावली, मिसलिनियस एक्सरसाइज आपसे क्या कह रही है, इस पर हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो सवाल लगाने के लिए मेरे पास कौन सा है, पहला, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद भाई साहब एक के बाद आपको सवाल लगाना है क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है, एक के बाद लगाना है आपको दूसरा, ठीक है। दूसरे के बाद अगर हम बात करें तो यहां पर आप लगाने वाले हैं दूसरे के बाद चौथा सवाल, ठीक है। दूसरे के बाद टिक लगाएंगे आप बढ़िया वाला, कौन सा, क्वेश्चन नंबर चार पे, दूसरे के बाद क्वेश्चन नंबर चार पे टिक लगाएंगे बढ़िया वाला। इसके बाद आप टिक लगा रहे हैं क्वेश्चन नंबर पांच पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच में आप बढ़िया वाला टिक लगाएं अच्छी तरीके से, बढ़िया सा, ठीक है। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर छह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर छह जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छह में आप लोग टिक लगा लें बढ़िया सा। इसके बाद आगे बढ़ जाएं और अब यहां पर आपके पास कुछ नहीं बचता, ये बचते हैं आपके एमसीक्यू वाले सवाल, ठीक है। हाँ, तो आपको छह के बाद लगाना है जो टिक, वो लगाना है नौ पे, दस पे और ग्यारह पे, ठीक है। नौ पे, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो दस पे टिक लगा रहे हैं आप। फिर अगर मैं बात करता हूं तो आप लगा रहे हैं टिक क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो चैप्टर नंबर तीन के लिए most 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 important question में टिक है वो मैंने करवा दिए। अब हम लोग फटाफट से ही देख लेते हैं कि आपका जो समरी है, ठीक है, चैप्टर नंबर तीन के लिए जो मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टिक लगवाए हैं वो आपको एक समरी के तौर पे मैं आपको देने वाला हूं। और हम लोगों ने चैप्टर नंबर तीन के लिए जो एनसीईआरटी बुक से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखे उसका फटाफट से हम लोग एक समरी देख लेते हैं, ठीक है ना। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो फटाफट से एक बेहतरीन वाला स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैंने आपको पूरी किताब में चैप्टर नंबर तीन के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगवाए हैं ये देख लेंगे। उदाहरण की अगर मैं बात करूं तो उदाहरण में आप देख रहे हैं उदाहरण नंबर दो, पांच, नौ, दस, अठारह, बाईस, थ्योरम नंबर चार, और इसी में मैं कहूंगा आपसे आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो थ्योरम नंबर तीन, ठीक है ना। अगर करना है, करना चाहो तो कर लो, ऐसे कुछ खास नहीं, लेकिन हाँ अगर मैं बात करूं तो थ्योरम नंबर चार भाई साहब आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। थ्योरम नंबर जो चार है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसमें अगर मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर अठारह, उदाहरण नंबर अठारह आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। उदाहरण नंबर अठारह, उदाहरण नंबर बाईस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा उदाहरण नंबर तेईस, उदाहरण नंबर चौबीस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी के दो, पांच, नौ, दस ये तो इंपॉर्टेंट है ही है, ये इसमें मैंने टिक लगवाई है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपकी जो एक्सरसाइज तीन दशमलव एक है, तो तीन दशमलव एक में आपने कौन सा टिक लगाया था, छठवें का तीसरा, आठवां, नौवां, दसवां, ये आपने टिक लगाए। फिर हम लोगों ने तीन दशमलव दो की अगर मैं बात करूं तो तीन दशमलव दो में आपने टिक लगाना है दूसरे के चौथे में, छठवां, आठवां, नौवां, फिर ग्यारह, बारह, तेरह, इसमें आपका तेरह जो नंबर का सवाल है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, जो अठारह नंबर का सवाल है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और इक्कीस बाईस करके, ठीक है, इक्कीस बाईस एमसीक्यू सवाल है, इसीलिए मैंने टिक लगवा दिए, वैसे कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। हाँ, तीन दशमलव तीन की अगर मैं बात करता हूँ, यहां पर आपके पास दसवीं का तीसरा है और ग्यारह और बारह बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये आपके। फिर अगर मैं बात करता हूँ विविध में, तो विविध में आपके ये सारे सवाल अच्छे हैं, बहुत ही बढ़िया सवाल है, पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, नौवां, दसवां, ग्यारह। तो इसका बढ़िया सा एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जैसा मैं आपसे कहता हूं कि अगर कामचोर की बात की जाए तो बहुत सारे हो सकते हैं। देखिए मैं आपसे ये कह रहा हूं, अगर हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड करना है आपको तो आपको एनसीईआरटी कंप्लीट करनी पड़ेगी एंड पीवाईक्यू कंप्लीट करनी पड़ेगी, उसका टू हंड्रेड परसेंट रिवीजन करना पड़ेगा। अगर आपके पास समय कम है और कम समय में ज्यादा काम करना चाहते हो तो ये इंपॉर्टेंट कर लो, और फिर भी कम समय है, मतलब बिल्कुल ही कम समय बचा है, तो उसके लिए भी मेरे पास जुगाड़ है, मतलब ये तो आपको हर हाल में करने ही करने, ठीक है ना। Very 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 important question है ये आपके चैप्टर नंबर तीन से, मतलब निट पिकिंग करके है, मतलब अगर इनको छोड़ दोगे तो पाप लग जाएगा। इन सवालों को छोड़ने का मतलब है कि आपको पाप लग जाएगा, इन सवालों को तो करना ही करना है, है ना। ये सवाल जो आपके दिख रहे हैं, ये सवाल जो दिख रहे हैं आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बेहतरीन वाला, इसका बढ़िया वाला स्क्रीनशॉट ले लेना आपको चैप्टर नंबर तीन के लिए। उदाहरण की बात करूं, मोस्ट इंपोर्टेंट नौवां, दसवां, अठारह, बाईस, थ्योरम नंबर चार और तेईस, चौबीस। थ्योरम नंबर चार आपको धरी मिल जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रश्नावली तीन दशमलव एक में छठवें का तीसरा, आठवां, दसवां, और तीन दशमलव दो में अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर छह, तेरह, अठारह, और तीन दशमलव तीन में क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बारह, और विविध की अगर मैं बात करता हूं पहला, दूसरा, छठवां, नौवां, ग्यारहवां, ठीक है ना। ये आपके very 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 important question है जो हर साल बार बार रिपीटेड रहते हैं, बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा, important question is like a जुआ, ठीक है, पढ़ाई में जुआ नहीं होता। अगर आपको हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का मन है तो फिर फुल ऑन तैयारी कीजिए, फुल ऑन पूरा एकदम दम लगा दीजिए, पूरा जोर लगा दीजिए। लेकिन ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इन पे आपको बहुत खास ध्यान देना है, ठीक है। एग्जाम टाइम में जब होगा तो इन सवालों को हर हाल में बढ़िया तरीके से एक से दो बार इनको लगा के जाना। अब जैसे अगर मैं बात करता हूं उदाहरण, ये आपका क्वेश्चन नंबर जो अठारह है, ठीक है, ये आपका बहुत सारे बच्चों को परेशान करता है, है ना। तीन दशमलव दो में आप देखना, तीन दशमलव दो में क्वेश्चन नंबर अठारह बहुत सारे बच्चों को परेशान करता है, तो इस सवाल को अच्छी तरीके से लगा लीजिएगा। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट सीरीज आपके लिए चल रही है, जहां पर मैं आपको चैप्टर नंबर एक का, चैप्टर नंबर दो का, चैप्टर नंबर तीन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं। क्या ये सीरीज को हम लोग कंटिन्यू करें? क्या ये सीरीज आपके लिए बेहद ही ज्यादा हेल्पफुल साबित हो रही है? इसको मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताना। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं बिल्कुल इस सीरीज को आगे कंटिन्यू रखूंगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ मैं आपको हर एक चैप्टर्स के लिए कॉन्सेप्ट एंड फॉर्मूला वाला एक सीरीज जल्दी ही लाने वाला हूं, तो उस पर भी आप लोग अपनी राय मुझे बताते रहे करिए कमेंट्स बॉक्स में। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आपको शेयर करने और सब्सक्राइब कर लेना अगर आप नए हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि जो भी नोटिफि ताकि जो भी नया वीडियो आपके पास आता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो को लाइक एंड शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी। इसी के साथ मैं मिलूंगा आपको एक नए वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा।